हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज हम Python में देखने वाले हैं स्ट्रिंग में एक मेथड, ठीक है, जिसका नाम है String Slicing मेथड। अब String Slicing मेथड क्या होती है, ठीक है, इसका यूज हम करते हैं एक्सेस करने के लिए जो कैरेक्टर्स होते हैं उनकी रेंज, ठीक है। मतलब सपोज मुझे कोई, मैंने कोई स्ट्रिंग एक प्रिंट करवाई है, ठीक है, उस स्ट्रिंग में से मुझे, अ, मैं चाहती हूँ कि कोई, अ, सिर्फ फाइव कैरेक्टर्स, ठीक है, या फोर कैरेक्टर्स डिस्प्ले हो जाए, ठीक है, तो उसको हम किस टाइप से डिस्प्ले करवा सकते हैं, ठीक है, हमारे आउटपुट स्क्रीन पर, ठीक है। अब इसमें जो स्लाइसिंग होत करते हैं हम स्ट्रिंग की स्लाइसिंग, उसको हम करते हैं एक ऑपरेटर के थ्रू जो होता है कॉलन, ठीक है, जिसे हम कहते हैं स्लाइसिंग ऑपरेटर, ठीक है। यहाँ मैंने लिखा है कॉलन, ठीक है, इस ऑपरेटर के थ्रू हम क्या करेंगे, स्ट्रिंग की स्लाइसिंग करेंगे। देखो फॉर एग्जाम्पल सपोज मैंने यहाँ पर लिखा है कि एक ब्रैकेट में मैंने लिखा है टू, ये स्लाइसिंग है हमारा, ठीक है, String Slicing ऑपरेटर और फाइव, ठीक है, या कॉलन आप कह सकते हो, two slicing operator five, it means string slicing will start from two to five. मतलब जो स्ट्रिंग है, स्ट्रिंग की जितनी भी लेंथ है हमारी, ठीक है, स्ट्रिंग की जो हमारी लेंथ है उसके अकॉर्डिंग टू टू फाइव तक हमारे, अ, जो स्ट्रिंग है उसके कैरेक्टर प्रिंट हो जाएगी, ठीक है। हम एक एग्जाम्पल से समझते हैं, यहाँ पर हमें कुछ कोड करेंगे, ठीक है, जिससे आपको इजीली समझ में आ जाएगा कि हम स्ट्रिंग की स्लाइसिंग किस टाइप से करते हैं, ठीक है। देखो सबसे पहले हम क्या करते हैं, यहाँ पर एक स्ट्रिंग लेते हैं। मैंने एक वेरिएबल लिया स्ट्रिंग एस टी आर, ठीक है, उसमें मैंने यहाँ पर एक स्ट्रिंग ली, ठीक है। अब मैं स्ट्रिंग, इस स्ट्रिंग को सबसे पहले एज इट इज प्रिंट करवा के देखती हूँ, ठीक है। इसके बाद हम जो स्लाइसिंग ऑपरेशन है वो परफॉर्म करके देखेंगे, ठीक है। सबसे पहले मैं एज इट इज इसको प्रिंट करवा देती हूँ स्ट्रिंग, ठीक है, इसको हम रन करके देखते हैं, ठीक है, ये एज इट इज प्रिंट हो गया, ठीक है, Reflective Thinkers. अब हम इसके ऊपर जो हमारा String Slicing मेथड है वो अप्लाई करके देखते हैं यूजिंग हमारा ऑपरेटर, कौन सा ऑपरेटर, स्लाइसिंग ऑपरेटर, जिसको हम कॉलन भी कह सकते हैं, ठीक है। Print slicing characters from three to nine, उनकी प्रिंट कौन सी? प्रिंट स्ट्रिंग, ठीक है, एस, क्योंकि यहाँ पर एस टी आर क्यों लिया मैंने वेरिएबल, क्योंकि जो स्ट्रिंग है मेरी किस वेरिएबल में है अभी, एस टी आर वेरिएबल में। यहाँ मैंने लिया मेरी स्ट्रिंग और इस पर मुझे क्या अप्लाई करनी है, slicing मेथड। तो मैं इसको लिखने का तरीका कैसे है, इसको ब्रैकेट में लिखते हैं हम, ठीक है, इस टाइप से। और यहाँ पर मैं क्या चाहती हूँ कि थ्री टू नाइन तक, ठीक है, यहाँ पर क्या लिखा है मैंने, थ्री टू नाइन तक slicing मेथड अप्लाई करना है। अब मैंने यहाँ लिखा थ्री और slicing कैसे लगाएंगे हम यहाँ पर, इस ऑपरेटर के थ्रू, ठीक है, और नाइन। अब देखते इसको रन करके। जैसे ही मैंने इस फाइल को रन किया, देखो मेरा आउटपुट क्या आया। सबसे पहले तो मैंने प्रिंट किसको किया था, स्ट्रिंग को, और मेरी स्ट्रिंग क्या थी, Reflective Thinkers, तो वो एज इट इज प्रिंट हुआ, ठीक है। फिर नेक्स्ट लाइन में मैंने क्या किया, print slash N means next line में slicing characters from three to nine, ठीक है, slicing characters from three to nine, ये भी एज इट इज प्रिंट हुआ, ठीक है। इसके बाद मैंने क्या लिखा है कि प्रिंट स्ट्रिंग, मतलब जो स्ट्रिंग है मेरी वो थ्री कॉलन नाइन, ठीक है। अब देखो ये Reflective Thinkers मैंने लिखा है, इसमें देखो जीरो वन टू थ्री, ठीक है। इंडेक्सिंग कहाँ से स्टार्ट होती है, जीरो से, तो थ्री नंबर पर क्या आ रहा है मेरा, एल, ठीक है, तो उसने एल से स्टार्ट किया। ये यहाँ पर देखो रिफ्लेक्टिव में थर्ड नंबर पे हम यहाँ पर क्या करेंगे, काउंटिंग वन से स्टार्ट नहीं करेंगे, कहाँ से करेंगे, जीरो से, ठीक है। तो देखो आर क्या है, जीरो, आर की जो इंडेक्सिंग है वो कैसी है, जीरो, ई की है वन, एफ की है टू और एल की है थ्री, और इसलिए मैंने यहाँ पर क्या लिखा है, थ्री लिखा है। मीन्स कहाँ से प्रिंट होना चाहिए, एल से, कहाँ तक, नाइन तक। तो देखो देखो अब इसमें क्या हुआ, सिर्फ एट्थ जो इंडेक्सिंग है मेरी वहीं तक प्रिंट हुआ, क्योंकि ये क्या करता है कि जहां तक हमने बोला है उसके एक कैरेक्टर पहले तक ही सिर्फ हमको आउटपुट डिस्प्ले करता है, ठीक है। तो ये होती है हमारी slicing. सपोज मैं चाहती हूँ कि यहाँ पे नाइन्थ कैरेक्टर तक मेरा प्रिंट हो, तो मुझे वह टेन लिखना पड़ेगा इंडेक्सिंग में, ठीक है। तो इस टाइप से प्रिंट कर, करवाता है ये। देखो slicing मेथड समझ में आ गई कैसे प्रिंट करवाता है। जहां से हम स्टार्ट करेंगे जैसे थ्री से, तो थ्री जो, जो थर्ड नंबर पे इंडेक्स रहेगा हमारा, ठीक है, तो उसको तो वो प्रिंट करेगा ही, मतलब एल को तो उसने प्रिंट किया, लेकिन जो नाइन्थ नंबर पे क्या आ रहा था हमारा ई, ये जो ई है वो नाइन नंबर पे आ रहा था, उसको उसने प्रिंट नहीं किया। तो slicing मेथड में क्या होता है कि जो लास्ट हमारा नाइन नंबर का कैरेक्टर होता है उसको प्रिंट नहीं करता है, उसके पहले तक ही स्टॉप कर देता है, मतलब एट्थ कैरेक्टर तक प्रिंट करता है, ठीक है। तो ये होता है slicing मेथड। इसमें यदि आपको कोई भी डाउट हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। Thank you.